हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्टडी हैक चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी वोकैब की सीरीज चली है जिसमें हम बात करते हैं वोकैब की एकदम बेसिक लेवल से। अगर जिन्हें कुछ नहीं भी आता होगा वो भी बड़ी ही आसानी से वोकैब सीख सकते हैं। ठीक है, तो इसमें हम नया करते क्या है, तो इसमें हम नया यूज करते हैं नेमोनिक्स टेक्निक्स और पिक्चर टेक्निक्स। और बहुत सारे OWS होते हैं, ईडियम फ्रेज होते हैं या एंटोसिनो होते हैं, जिसको मैं किसी इंसिडेंट के रूप से आपको याद करवा देता हूँ या किसी स्टोरी फॉर्म में। मैं आपको ये भी बताता हूँ कि इसके ये सिनोनिम्स हुए तो हुए कैसे, इसके एंटोनिम्स क्या क्या और पॉसिबली हो सकते हैं। ठीक है, तो जब मैं ये चीज़ बताता हूँ तो आपको कहाँ फ़ायदा मिलता है, जब आप exam देने जाओगे, जब आपको वोकैब के क्वेश्चन दिखेंगे exam में, तो आपको अचानक से स्ट्राइक कर जाएगा ऑप्शन देख के कि सर ने इस नेमोनिक्स से, इस पिक्चर से इसको ऐसे बताया था, और आप बड़ी ही आसानी से अपने सवाल को सही कर पाएंगे और अपने नंबर को सिक्योर कर पाएंगे। ठीक है, तो हम जो वोकैब पढ़ते हैं उसको प्रैक्टिस भी जरूरी है। अगर उसकी प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो भूल जाएंगे और चीज़ें आती कहाँ ये भी जानना है। तो उसके लिए सबसे बेस्ट तरीका होता है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। तो हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी डेली के डेली डिस्कस करते हैं, वो भी रिसेंट exam के, जो कि बहुत ही फ्रूटफुल होता है आपके अपकमिंग exam के लिए। ठीक है, तो अभी तक हमारी 35 एपिसोड हो चुकी है सक्सेसफुली कंप्लीटेड। आप यूँ बोल सकते हो कि 35 क्लासेज हो चुकी है। और मैं आपको एक गुड न्यूज़ भी देना चाहता हूँ कि हमारे 1K subscriber हो गए हैं। तो thank you so much for your love and support, keep loving and supporting. Soon we will be 2K। Okay, let's take target के before we are reaching to 50 videos there will be minimum 1.5K। Okay, तो अभी तक हमारी 35 एपिसोड या 35 क्लास हो चुकी है। आज हमारा 36 एपिसोड है। ठीक है, तो आपको पता होगा कि वोकैब बहुत मेजर रोल प्ले करता है, साथ ही साथ english grammar भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो हम अपने क्लास के बीच में एक सेक्शन रखते हैं जहाँ पे english grammar के बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल्स डिस्कस करते हैं, जिसकी हेल्प से आप english grammar के सेक्शन को भी आसानी से टैकल कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर आप हमारे चैनल के साथ जुड़े होंगे, क्लास रेगुलरली देख रहे होंगे, तो आपको चीज़ें पता होगी। अगर आप न्यू हो तो हमारे क्लास में शुरू से लास्ट तक बने रहे, आपको चीज़ें क्लियर होती चली जाएगी। ठीक है, तो बिना देरी के शुरू करते हैं अपना क्लास और जानते हैं आज का पहला वर्ड। तो आज का जो पहला वर्ड है वो है कंप्लायंट। कंप्लायंट मतलब क्या होता है? आज्ञाकारी। ठीक है, अगर आप इसके नेमोनिक्स ऐसे याद रखो कि आप अपने दोस्त को बोल रहे हो कि come we plant some trees, कि आओ हम कुछ पेड़ लगाएं, और वो आपकी बात मान रहा है, तो मतलब क्या है, वो आज्ञाकारी है। ठीक है, आप उसको बोल सकते हो कि क्या है, सबमिसिव है, ओबीडिएंट है, एमनेबल है, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। ठीक है, अगर हम बात कर लें एंटोनिम्स की कंप्लाइंट का, तो जो आज्ञा नहीं मानता होगा, ठीक है, तो डेफिएंट हो जाएगा। ठीक है, अगर आज्ञा नहीं मानता तो कैसे नहीं मानता है, वो विद्रोह भी कर सकता है कि नहीं मुझे ये चीज़ पसंद नहीं है, तो विद्रोही होता है डेफिएंट मतलब। ठीक है, तो जो विद्रोह करेगा वो आपका आज्ञा नहीं मानेगा। ठीक है, तो विद्रोही भी इसके क्या है, एंटोनिम्स है। ठीक है, I hope आपको चीज़ें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं। आप ये पिक्चर याद रखना, आपको चीज़ें क्लियर हो जाएगी। और ऐसे याद रखना कि आओ पेड़ लगाए, अगर मान रहा है मतलब क्या है, आज्ञाकारी है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट वर्ड है कॉम्प्लिकेटेड। कॉम्प्लिकेटेड आप सभी को पता होगा क्या होता है, जटिल, ठीक है। इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे कॉम्प्लेक्स, इंट्रिकेट, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। हर किसी का लाइफ कॉम्प्लिकेटेड होता है। अगर आप कॉम्पिटिटिव exam की तैयारी कर रहे होगे तो जीके जीएस में जो मिसलेनियस सेक्शन होता है वो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होता है, किसी को नहीं पता होता कि कहाँ से क्या पूछ लिया जाएगा, मिसलेनियस में कुछ भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आप ऐसे याद रखना, कॉम्प्लिकेटेड जीके जीए का मिसलेनियस चीज मतलब क्या है, जटिल है, कॉम्प्लेक्स है चीजें। और एंटोनिम्स की बात कर ले तो क्या हो जाएगा, सिंपल इजी, जो कि बहुत ही आसान हो, ठीक है। आप ये देख पा रहे होंगे यहाँ पे इन दोनों का रिलेशन क्या है, कॉम्प्लिकेटेड, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है, क्योंकि ये बंदा इसको क्या कर रहा है, चीट कर रहा है, ठीक है। चलिए I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है कंसील्ड। कंसील्ड मतलब क्या होता है, गुप्त, ठीक है। आप किसी चीज को सील कर दियो, ठीक है, कोई महत्वपूर्ण चीज था आपने उसको सील कर दिया, तो क्या कर रहा हो आप, उसको हाइड कर रहे हो, ठीक है, तो गुप्त हो जाएगा। कंसील्ड मतलब गुप्त, ठीक है। आप कोई भी चीज को सील क्यों करते हो, ताकि कोई उसमें देख ना पाए, वो गुप्त हो जाए, ठीक है। तो इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे हिडन, सीक्रेट, ठीक है। आप कुछ सीक्रेट रखना चाहते हो, ठीक है, तो उसको क्या करते हो, सील पैक करके कहीं पे डाल देते हो कोने में कि कोई ना देख पाए, ठीक है। तो वही से आप ले सकते हो कंसील्ड, ठीक है, गुप्त। आप देख पा रहे होंगे कैसे ये छुपा के ले जा रही है बंदूक, ठीक है। और इस बुक को देखो कैसे इसके अंदर बुक तो ऊपर से देखो तो बुक है, लेकिन इसके अंदर कैसे चीजें छुपाई हुई है, तो यही होता है कंसील्ड, हिडन, ठीक है। अगर इसके एंटोनिम्स की बात कर ले तो जो चीज बाहर हो, ओपन हो, डिस्क्लोज हो, ठीक है, तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसके एंटोनिम्स हो जाएंगे। I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो वर्ड है वो है क्या है, नेक्स्ट वर्ड है कंसीटेड। कंसीटेड मतलब क्या होता है, अभिमानी, ठीक है, प्राउड, स्मग, एरोगेंट, ठीक है, वैनिटी, इगोटिज्म, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। आपने किसी को बोला कि आओ बैठो, वो कह रहा है नहीं नहीं मैं यहाँ नहीं बैठ सकता, मेरा तो बहुत बड़ा स्वैग है, ठीक है, तो वो क्या है, अभिमानी है, ठीक है, कंसीटेड है, ठीक है, अभिमानी, प्राउड, उसको घमंड हो गया अपने ऊपर, ठीक है, एरोगेंट है, घमंडी है, वैनिटी है, इगोटिज्म है, बहुत ज्यादा ईगो हो रखा है। आपने बोला कम सीट विथ मी, ठीक है, कंसीटेड ऐसे याद रखना, कम सीट विथ मी, वो बोला नहीं नहीं मैं तुम्हारे साथ नहीं बैठ सकता हूँ, क्योंकि उसके अंदर क्या है, घमंड, ठीक है। तो कंसीटेड कौन सा व्यक्ति होगा, अभिमानी, जिसके अंदर घमंड हो, ठीक है। एंटोनिम्स की बात कर ले तो हो जाएगा मॉडेस्टी, टिमिडिटी, साइनेस, ठीक है। जो बंदा शर्मीला होगा वो घमंड नहीं करेगा, ठीक है, वो चुपचाप अब बोलोगे यहाँ बैठो वो बैठ जाएगा, ठीक है। मॉडेस्ट होगा, हम्बल होगा जो, ठीक है, बहुत ही विनम्र होगा, तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसके एंटोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है कंसेशन, ठीक है। कंसेशन मतलब क्या होता है, रियायत, ठीक है, इसको आप बोल सकते हो अलाउंस, ग्रांट, एक्सेप्शन, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है। ठीक है, जैसे कि आप कहीं जाते हो तो आप कंसेशन लेना पसंद करते हो, कोई भी महंगी चीज खरीदते हो तो क्या बोलते हो कि नहीं नहीं मुझे इसमें कुछ कंसेशन दे दीजिए, कुछ छूट दे दीजिए, ठीक है, कुछ अलाउंस दे दीजिए। तो यही ये मतलब होता है कंसेशन का, रियायत, ठीक है, अलाउंस, ग्रांट, एक्सेप्शन, ठीक है। इसके एंटोनिम्स की बात कर ले तो क्या हो जाएगा, डिनायल, रिफ्यूजल, ठीक है। अगर वो मना कर दे, ठीक है, कहता है नहीं नहीं मुझे अलाउंस नहीं देना, तो वो इसके एंटोनिम्स हो जाएगा डिनायल, रिफ्यूजल, ठीक है। अब चीज़ों को डे टू डे लाइफ से रिलेट करोगे तो चीज़ें आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो जाएगी और ज़्यादा लंबे समय तक आपको चीज़ें याद रहेंगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं नेक्स्ट वर्ड की। तो नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि हमारा ईडियम वन वर्ड का सेशन होता है जिसमें हम वन वर्ड डिस्कस करते हैं। तो आज का पहला वन वर्ड है वो है ब्रूनेट। ब्रूनेट कौन होती है? काले बाल वाली स्त्री, देख पा रहे होंगे, इसको बोलते हैं ब्रूनेट। और जो ब्राउन वाली होती है उसको बोलते हैं ब्लॉन्ड, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे इस पिक्चर से। तो वो a woman with dark brown hair, ऐसी महिला जिसके बाल बहुत ही क्या हो, काले हो, उसी को बोलते हैं ब्रूनेट, ठीक है। अगर ब्राउन होंगे, ठीक है, तो उनको बोलेंगे ब्लॉन्ड, ठीक है। गोल्डन ब्राउन होते हैं तो उनको बोलते हैं ब्लॉन्ड, ठीक है। I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, आप पिक्चर से याद रखना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बजटिंग। बजटिंग मतलब क्या होता है? बजट, ठीक है। आप सभी को पता होगा, अगर जीके जीएस पढ़ते होगे, अगर एक कॉम्पिटिटिव exam की तैयारी करते हो तो जीके जीएस में बजट तो जरूर ही पढ़ा होगा, ठीक है। और करंट अफेयर में बार बार बजट से क्वेश्चन आते हैं तो आपको चीजें क्लियर होगी बजटिंग होती क्या है। An itemized summary of estimated expenses for a given period along with proposal for financing them, ठीक है। बजट क्या होता है कि एक छोटा सा समरी होता है जो हम एस्टिमेटेड एक्सपेंस अपने प्लान कर लेते हैं लंबे समय के लिए, कुछ लोग मंथ के लिए कर लेते हैं, कुछ ईयर्स के लिए कर लेते हैं कि मेरे पास इतने पैसे हैं, मैं इसको यहाँ यहाँ खर्च करूंगा, इतने यहाँ सेविंग करूंगा, ठीक है। तो वो जो आप एक कच्चा चिट्ठा बनाते हो उसी को बोलते हैं बजटिंग, ठीक है, कि मैं अपने जो मेरे इनकम है उसको कहाँ कहाँ एक्सपेंस करना है, ठीक है, इसी को बोलते हैं बजटिंग। I hope आपको चीज़ें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर लें। नेक्स्ट है बुलियन। बुलियन मतलब क्या होता है? सोने चांदी की ईंट, ठीक है। बुलियन ऐसे याद रखना कि कोई बिलियन चीज दे रहा है तो बिलियन आपको मनी दे रहा है तो कैश फॉर्म में तो देगा ही नहीं, तो आपको क्या करेगा, सोने चांदी की ईंट बना के दे रहा है कि लो भाई तुम सोने की ईंट ले लो इतना, ठीक है, ये चांदी की ईंट ले लो। अब बिलियंस, बुलियन से याद रखना बिलियंस, बिलियंस ऑफ मनी आप कैश में नहीं ले रहे हो, ठीक है, तो क्या कर रहे हो आप उसको सोने चांदी की ईंट के फॉर्म में ले रहे हो, तो वही बिलियन से याद रखना बुलियन, सोने चांदी की ईंट।
Gold and silver before using for manufacturing ornament, ठीक है। तो सोने चांदी की ईंट कब होती है, जब आप किसी भी ऑर्नामेंट बनाते हो उससे पहले जो आपको मिलती है गोल्ड, वो क्या ईंट के फॉर्म में मिलती है, ठीक है। आप उसको पिघला पिघला के फिर ऑर्नामेंट्स बनाते हैं, आभूषण बनाते हैं, ठीक है। तो याद रखना बुलियन, याद रखना कि आप बिलियनियर हो, ठीक है, आपको बिलियंस मनी चाहिए, तब क्या करोगे, गोल्ड और सिल्वर के ईंट लेना पसंद करोगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बंगल। बंगल मतलब क्या है, गड़बड़ करना, ठीक है। बंगल आप ऐसे याद कर सकते हो, बंगल से जंगल, ठीक है। क्या हुआ कि कोई बंदा आया, उसने सब क्या कर दिया, जंगल कर दिया, मतलब गड़बड़ कर दिया, जंगल की तरफ फैला दिया चीजों को, तो क्या हो गया, गड़बड़ हो गया। Carry out a task clumsily और इनकम्प्लीटली, ठीक है। जब आप कोई भी कार्य में गड़बड़ कर देते हो, उसको कैरी आउट नहीं करते, इनकम्प्लीट कर देते, छोड़ देते हो, ठीक है, या फिर क्लमसी मैनर में कर देते हो, उसको गड़बड़ कर देते हो, उसी का मतलब होता है बंगल, ठीक है। बंगल से याद रखना जंगल, अगर सब कुछ जंगल जंगल कर दे कोई, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, गड़बड़ कर देगा, ठीक है। तो बंगल से याद रखना सब जंगल, ठीक है, तो आपको चीजें याद रहेंगी। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है ब्यूरोक्रेसी। ब्यूरोक्रेसी मतलब क्या होता है, नौकरशाही, ठीक है। A government run by official in state, ठीक है। ऐसा गवर्नमेंट जो सिर्फ ऑफिशियल्स के द्वारा क्या किया जाए, रूल किया जाए, ठीक है, रन किया जाए, उसी को बोलते हैं ब्यूरोक्रेसी, ठीक है, नौकरशाही। देख पा रहे होंगे आप इमेज में कैसे रूल कर रहे हैं, देख रहे हैं, तो आपको इमेज से क्लियर हो जाएगी। और ये वर्ड मैंने प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चंस करवाए हैं अभी तक, उसमें बहुत बार आ चुका है, ठीक है, ब्यूरोक्रेसी। तो I hope कुछ चीजें क्लियर होगी। ब्यूरोक्रेसी मतलब होता है नौकरशाही, a government run by officials in a state, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है ईडियम एंड फ्रेजेस के सेशन होते हैं, तो आज का पहला ईडियम है बैक मी, ठीक है। बैक मी मतलब क्या है, समर्थन करना, सपोर्ट, ठीक है। देख पा रहे होंगे कि इसके बैक के ऊपर बैठ गए, ठीक है। तो क्यों बैठ गई है बैक टिका के इसके ऊपर, क्योंकि ये इसको क्या दे रहा है, सपोर्ट दे रहा है, ठीक है। बैक मी, ठीक है, मेरे पीछे आओ, पीछे आओ, तो क्या करोगे आप, सपोर्ट दोगे। किसी के पीछे क्यों जाते हो आप, सपोर्ट देने के लिए, तो वही है मतलब बैक मी मतलब क्या, मेरा समर्थन करो, मुझे सपोर्ट करो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है back out of. Back out मतलब क्या, मुकर जाना, ठीक है। आप किसी के पीछे थे, बोले कि चलो चलो मैं करूंगा, और लेकिन फिर क्या हुआ, वहां से हट गए, तो क्या कर रहे हैं आप, मुकर जा रहे हैं बातों से, तो बैक आउट कर रहे हो, ठीक है। तो बैक आउट ऑफ मतलब क्या होता है, मुकरना, विड्रॉ फ्रॉम कमिटमेंट, ठीक है। आपने जो कमिटमेंट की उससे क्या हो रहा है, पीछे हट रहे हो, मतलब क्या कर रहे हो, बैक आउट कर रहे हो, ठीक है। बैक से आउट हो रहा है। अभी पढ़ा ना बैक ऑफ मतलब क्या होता है, सपोर्ट करना, ठीक है। अभी पढ़ा ना यहाँ पे बैक मी, जब आप किसी के पीछे जा रहे हो, उसको सपोर्ट दे रहे हो, ठीक है, बैक मी, और वहीं से आप भाग जाओ तो क्या हो जाएगा, आप मुकर गए अपने बातों से, अपने कमिटमेंट से, ठीक है। तो यही हो गया back out of. I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है बैक सीट ड्राइवर, मतलब क्या होता है, बिना ज्ञान के मामलों में दखल देना, ठीक है। अगर आप बाइक चला रहे होगे, आप फ्रंट में चला रहे होगे, तो होता है क्या कि आपके पीछे जो बैठा होगा बैक सीट पे, वो तुमको बताएगा कि अरे अरे यहाँ पे ब्रेक लेना था, यहाँ पे नहीं, ऐसे नहीं, आपको एक्सलेटर ज़्यादा ले लिया आपने, आपको यहाँ ब्रेक लेना था तो आपको ऐसे चलाना था, ऐसे चलाना था। अगर आप उन्हें बाइक पकड़ा दो तो कहेंगे कि नहीं नहीं मुझे तो चलाना नहीं आता, लेकिन जब आप चलाते रहोगे तो कुछ ना कुछ वो क्या करते रहेंगे, कंप्लीमेंट देते रहेंगे कि नहीं ऐसे नहीं ऐसे चलाना था, ठीक है। तो यही होता है बैक सीट ड्राइवर, जो पीछे बैठते हैं ना बैक पे सीट पे, वो ज्ञान देते हैं, बिना ज्ञान के मामलों में दखल देते हैं। उन्हें तो नॉलेज होती नहीं है कि चलाना कैसे, लेकिन वो ज्ञान जरूर देते हैं। तो वही है interfering in affairs without having knowledge, ठीक है। आपके मामलों में दखल अंदाजी देंगे, उन्हें कुछ पता ना हो फिर भी, ठीक है। ठीक है, जैसे देख पा रहे हो कार में होंगे तो पीछे बैठा क्या करता है कि लेफ्ट चलो, स्लो चलो, आगे देखो, सीट बेल्ट देखो, दिस देखो, दैट देखो, पूरा ज्ञान देते हैं, ठीक है। I hope आपको चीज़ें क्लियर हो गई, आप याद रखना है ऐसे इस पिक्चर से, मेरी ड्राइंग से, ठीक है, आपको चीज़ें क्लियर हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है बैक टू स्क्वायर वन, ठीक है। मतलब क्या है, जहां के तहां प्रारंभिक बिंदु पर लौटना, जहां थे वहां पहुंच जाओ, ठीक है। To return to the starting point, जब आप स्टार्टिंग पॉइंट पे आ जाते हो तो क्या होता है, बैक टू स्क्वायर वन। अगर आप स्क्वायर देखो, ठीक है, अगर स्क्वायर के आप मान लो कि इस एंड ए से स्टार्ट किए, ठीक है, आप चलते गए चलते गए चलते गए, फिर वापस कहाँ पहुंचोगे, फिर से अगर ए पे पहुंच गए तो इसी को बोलते हैं बैक टू स्क्वायर वन। आपने क्या बना दिया, आपने ट्रेस से एक स्क्वायर बना दिया, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं to return to the starting point. जब आप अपने स्टार्टिंग पॉइंट पर पहुंच जाते हो तो उसी को बोलते हैं बैक टू पॉइंट, ठीक है। अगर आपने लूडो खेला होगा, लूडो का गेम सांप सीढ़ी वाला, तो आपको पता है कि जब 99 पे जो सांप होता है वो काटता है तो आपको कहाँ पहुंचाता है, सीधे 1 पे पहुंचाता है, ठीक है। तो क्या होता है, बैक टू स्क्वायर वन, आप फिर से वहीं पे आ जाते हो जहां से आपने स्टार्ट किया था। चलिए I hope आपको चीज़ें क्लियर हो गई हो, तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है back to the drawing board, ठीक है। अगर आप वापस से ड्राइंग बोर्ड पे जा रहे हो, मतलब क्या कर रहे हो, नए सिरे से कोई भी चीज़ स्टार्ट कर रहे हो, ठीक है। बैक टू ड्राइंग बोर्ड, अगर आपने कुछ ड्राइंग बनाया, ठीक है, आपको सही नहीं लग रहा है, देखो यहाँ पे मान लो कि इसने ड्राइंग बनाया कुछ गलत हो गया, अब क्या करो, उठे फिर से गए ड्राइंग बोर्ड पे, तो क्या करा, फ्रेश स्टार्ट करो, ठीक है। Used to indicate that an idea has been unsuccessful and that a new one must be devised, plan it all over again, ठीक है। आपने कोई आइडिया बनाया था जो कि अनसक्सेसफुल हो गया, ठीक है, वो वर्क नहीं कर रहा है, तो आप उठे फिर गए, फिर एक न्यू आइडिया बनाए, न्यू प्लान के साथ स्टार्ट किए, ठीक है। To start all over again when an attempt to do something fail, ठीक है। I hope आपको चीज़ें क्लियर हो गई होगी, ठीक है। आप गए ड्राइंग बोर्ड पे, आपको बनाना था फुटबॉल और आपने बस सर्कल करके चले आए, फुटबॉल लग नहीं रहा था, आप वापस आए तो क्या किया, आप फिर से ड्राइंग बोर्ड पे गए और फिर उसे आपने उसको क्या कर दिया, शेप दे दिया, उसको फुटबॉल बनाने की कोशिश कर दी और वो फाइनली फुटबॉल बन जाता है, तो क्या होगा, आप सक्सेसफुल हो जाओगे, ठीक है। तो ऐसे करके आप बना सकते हो, तो इसी को याद रखना, बैक टू ड्राइंग बोर्ड।
चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि एक पेंडोरा बॉक्स होता है जिसको भानुमति का पिटारा बोलते हैं, जिसको हम ओपन करते हैं तो उसमें से क्या निकलता है। अगर आप रेगुलर होंगे तो आपको पता होगा उसमें से क्या निकलता है, अगर आप न्यू हो तो मैं बता दूं कि उसमें से क्या निकलता है, ठीक है। जब आप पेंडोरा बॉक्स को ओपन करोगे तो उसमें से निकलते हैं 100 गोल्डन रूल। किस चीज़ के? तो english grammar के। तो इसका यूज कहाँ है, इस गोल्डन रूल्स का यूज कहाँ आता है english grammar में? तो english grammar के जो Error detection और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के सेक्शन होते हैं वहाँ पे बहुत ही यूजफुल होता है, ठीक है। तो हम एक साथ तो 100 के 100 रूल डिस्कस नहीं कर सकते, अगर कर भी दिया तो क्लासेज भी लंबी हो जाएगी, आपको चीज़ें क्लियर भी नहीं होगी, क्योंकि आप एक साथ इतनी चीज़ें माइंड में नहीं रख पाओगे सारे रूल्स। तो हम डेली एक एक रूल डिस्कस करते हैं ताकि आप उन पे बेस्ट क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो, ताकि आपको चीज़ें और भी ज़्यादा क्लियर हो जाए, ठीक है। तो अभी तक हम लोगों ने 35 रूल डिस्कस कर लिए हैं, आज हम 36 रूल डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज मोस्ट प्रोबेबली वर्ब के जो रूल्स हैं वो खत्म हो जाएंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट हम एडजेक्टिव के रूल्स सीखेंगे, ठीक है। तो रूल क्या कह रहा है कि when need और dare is followed by not, ठीक है। जब नीड और क्या डेयर not के साथ फॉलो करें, ठीक है, उसके बाद नॉट आ जाए तो क्या होता है, it turns into modal auxiliary. तो क्या बन जाते हैं, मॉडल ऑक्सिलरीज बन जाते हैं, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में आप क्या करोगे कि इन्हें बेयर इन्फिनिटिव चाहिए होता है, ठीक है। तो हम ऐसा नहीं लिख सकते कि नीड्स not, dares not, ये ऐसे ही रहेंगे, नीड not, dare not, और इनके बाद हमेशा क्या होगा, बेयर इन्फिनिटिव होगा। और कुछ भी हो तो आप इसको गलत कर देना और सही कर देना बेयर इन्फिनिटिव, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं कि he needs not do it, ठीक है। अभी बताया कि नीड के साथ अगर नॉट लगा हो तो इस नहीं लग सकता है, इसका करेक्ट हो जाएगा he need not do it, ठीक है। और इस पे बेस्ट बार बार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है, तो आप इसको याद रखना, ठीक है। नीड not, dare not, क्या लेंगे अपने साथ, बेयर इन्फिनिटिव लेंगे, ठीक है। I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि मैंने बताया प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सेशन आ गया और आज हम बात करेंगे 12 दिसंबर के cgl के क्वेश्चन के, और कौन से शिफ्ट की, तो फोर्थ शिफ्ट की। तो आज का पहला क्वेश्चन है, आपको वन वर्ड बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए। आपको मिलेंगे 10 सेकेंड, आपको आंसर करने पड़ेंगे, ठीक है। Having a feeling of guilt, ठीक है। अब मैं टाइम स्टार्ट कर देता हूँ। रिफल्जेंस, रिमोर्स, रिपंजेंस, रेस्टिट्यूशन, ठीक है। फटाफट आंसर करेंगे, ठीक है। इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। I hope आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर ही दिया होगा। तो having a feeling of guilt क्या हो जाएगा, रिमोर्स, ठीक है, ये हो जाएगा इसका वन वर्ड, ठीक है। बाकी जो है रिफल्जेंस, रिपंजेंस, रेस्टिट्यूशन, ये सब मैं आगे के क्लास में करूंगा, अपने सेशन में सबको इंक्लूड करूंगा, बहुत ही इजी वे में बताऊंगा, ठीक है। तो तब तक आप वेट कर लो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करें।
नेक्स्ट आपको वन वर्ड ही बताना है, ठीक है, इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए। A person who criticise traditional beliefs and custom, ठीक है, 10 सेकेंड मिलेंगे, चार ऑप्शन है, हेरेटिक, आइकोनोक्लास्ट, एब्सकॉन्डर, अपोस्टल, ठीक है। I hope आप सभी लोगों ने अभी तक आंसर कर ही दिया होगा, बहुत ही ईजी है, ठीक है। बहुत बार आपने देखा होगा इसको, बहुत बार प्रीवियस ईयर exam में भी आ चुका है, ठीक है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। I hope आप सभी लोगों ने सही सही कमेंट किया होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, आइकोनोक्लास्ट, ठीक है, जो क्या करता है, क्रिटिसाइज करता है ट्रेडिशनल बिलीफ्स और कस्टम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है इस वर्ड के लिए। वर्ड क्या है, परपोर्टेडली। परपोर्टेडली का आपको एंटोनिम्स बताना है, चार ऑप्शन है, severely, impossibly, dramatically, maliciously. Severely, impossibly, dramatically, maliciously, ठीक है। टाइम भी अप हो चुका है। I hope आप सभी लोगों ने एंटोनिम्स बता दिया होगा इसका। अगर नहीं बताया होगा तो मैं बता दूं कि इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा इम्पॉसिबली, ठीक है। इसका एंटोनिम्स इम्पॉसिबली होगा, ठीक है। तो परपोर्टेडली क्या होता है, आपके लिए हो सकता है नया वर्ड हो, ठीक है, मेरे लिए ऑनेस्टली नया वर्ड था, मैंने लर्न किया। तो मतलब होता है कथित तौर पे, जो मौखिक रूप से आप बोल देते हो ना, किसी को कह देते हो कथित तौर पे, उसी को बोलते हैं परपोर्टेडली, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो अपेरेंटली, अपेरेंटली भी बोल सकते हो, ठीक है, ये इसके सिनोनिम्स है, ठीक है, अपेरेंटली, ठीक है। जो आप कथित मौखिक रूप से, कथित रूप से बोलते हो ना, कथित तौर पे, वही होता है। सीवियरली आपको पता है कठोरता से, ठीक है, सीवियर कोई भी चीज तो कठोर है, हार्ड है, हार्शली, स्ट्रांगली, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। हार्शली, स्ट्रांगली, ये सब इसके सिनोनिम हो जाएंगे। इम्पॉसिबली आपको पता है असंभव रूप से, ठीक है, जो कि इम्प्रैक्टिकल हो तो, ठीक है, इम्पॉसिबल है तो चीज क्या है, इम्प्रैक्टिकल, ठीक है। ड्रामेटिकली आपको पता है क्या, नाटकीय रूप से, ठीक है, जो ड्रामा करता है, नाटक करता है, ठीक है। और नाटक कैसे करते हैं लोग, इंटेंशन से करते हैं, ठीक है, तो इंटेंशनली भी बोल सकते हो आप इसको, ठीक है, ड्रामेटिकली को। मैलिसियसली क्या होता है, मैल मैंने बताया बुरे के लिए होता है, ठीक है, तो दुर्भावनापूर्ण से, ठीक है, जिसके मन में क्लेश हो, द्वेष हो, दुर्भावनापूर्ण रूप से जो कहे उसी को बोलते हैं मैलिसियसली, ठीक है। आप इसको बोल सकते हैं हेटफुल, ठीक है, हेटफुली लिख देता हूं मैं, हेटफुली, हेटफुली बोल सकते हो, स्पाइटफुली बोल सकते हो, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, स्पाइटफुली, ठीक है, तो ये सब इसके सिनोनिम्स। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट आपको इस ईडियम का मतलब बताना। ईडियम क्या है? इन ब्लैक एंड व्हाइट। चार ऑप्शन है, in black and white paint, in writing, verbally, in darkness and light. चलिए फटाफट आंसर कीजिएगा, बहुत ईजी है। और इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। I hope आप सभी लोगों ने आंसर कर दिया होगा। ये बहुत बार प्रीवियस क्वेश्चन पूछा जा चुका है और बहुत ही ईजी है, इन ब्लैक एंड व्हाइट, ठीक है। तो अगर आप जानते हो कि पहले ब्लैक बोर्ड बहुत यूज किया होता था, ठीक है, तो उसमें हम चौक से लिखते थे। चौक क्या होती थी? व्हाइट होती थी। तो ब्लैक और व्हाइट का कॉम्बिनेशन हम किस चीज़ के लिए करते थे? तो लिखने के लिए करते थे। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, मीनिंग वो हो जाएगा इन राइटिंग, ठीक है। जब आप किसी भी चीज़ को लिखित रूप में देते हो तो बोलते हो इन ब्लैक एंड व्हाइट, ठीक है। एक और ईडियम होता है, ठीक है, इन इंक करके, ठीक है। तो आप उसे कमेंट करना कि क्या ईडियम होता है और उसका क्या मतलब है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको ईडियम का मतलब ही बताना है, ठीक है, रेड टेप, ठीक है। मैं ऑप्शन पढ़ देता हूँ, फिर आपको 10 सेकेंड दूंगा, ठीक है। Catch someone at the moment they are doing something wrong, official rules and bureaucracy that make it difficult to do something. Third option है something unimportant that takes attention away from the main subject. Fourth है have a negative amount in your bank balance, ठीक है। 10 सेकेंड मिलेंगे, फटाफट आंसर करना आप लोग, ठीक है। I hope आप सभी को पता होगा रेड टेप का क्या अर्थ है। I hope आप सभी लोग सही से आंसर कर पाओगे। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो चुका है, तो मैं बता दूं इसका जो सही राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, ठीक है। रेड टेप हमेशा क्या होता है? ऑफिशियल रूल होता है, ठीक है। लाल है, आपने पढ़ा होगा ना लाल फीताशाही, तो वही है red tape is official rule and bureaucracy that makes it difficult to do something, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है इंट्रेंच्ड का, ठीक है। चार ऑप्शन है, ट्रांजिएंट, स्टार्टिंग, एवर्टेड, इंटरेस्टेड। ये स्टार्टिंग है, चलिए स्टार्टिंग। I hope आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, टाइम भी अप हो चुका है। तो इंट्रेंच्ड का जो सही एंटोनिम्स है वो क्या है, तो मैं इंट्रेंच का मतलब ही बता दूं, ठीक है। इंट्रेंच्ड क्या होता है? आरोपित हुआ, मतलब स्थगित है, जो चीज क्या है वो लंबे समय तक है, इनरेज्ड हो, ठीक है, डीप सीटेड हो, ठीक है, आप इसको बोल सकते हो डीप सीटेड, ठीक है, जिसको आप आरोपित किए हो, जिसको आप कहीं पे सेटल कर दिए हो, डीप सीटेड कर दिए हो, तो वही होता है इंट्रेंच, ठीक है। तो इसका जो सही एंटोनिम्स होगा वो हो जाएगा ट्रांजिएंट। ट्रांजिएंट मतलब मैंने आपको बता रखा क्षणिक, ठीक है, क्षण भर के लिए जो होगा, मोमेंटरली, फ्लीटिंग, ठीक है। और एक मैं बता दूं जो अभी तक मैंने अगर नहीं बताया होता, एड इंट्रीम भी होता है, आपने पढ़ा होगा ना इंटरिम प्रेसिडेंट कम समय के लिए आते हैं, क्षण भर के लिए होते हैं, तो वही है ट्रांजिएंट का मतलब होता है एड इंटरिम, ठीक है। ये भी इसके सिनोनिम्स है। बाद बाकी मैंने सिनोनिम्स आपको प्रीवियस क्लास में करा रखा है, ठीक है। स्टार्टिंग आपको पता है, शुरुआत से, फ्रॉम बिगिनिंग, ठीक है। एवर्टेड का मतलब होता है टालना, एवर्ट करना, कोई भी चीज को टालते हैं, क्या करते हैं इसको अवॉइड करते हैं, ठीक है, डेफर करते हैं, ठीक है। और क्या बोल करते हैं, अगर अवॉइड कर रहे हैं कोई भी चीज को, डेफर कर रहे हैं, तो क्या कर रहे हैं, एलिमिनेट कर रहे हैं, ठीक है। तो एलिमिनेट भी इसका सिनोनिम्स हो जाएगा, एलिमिनेट, ठीक है। इंट्रस्टेड मतलब क्या होता है, इंटरेस्टेड मतलब क्या होता है, सौंपना, ठीक है। किसी पर आपको बिलीफ है तो आप किसी को चीज सौंप रहे हो, इंटरेस्टेड हो रहा है मतलब क्या है, असाइंड, ठीक है। अब बोल सकते हो असाइंड, सौंपना, किसी भी चीज को कुछ सौंपना क्या होता है, इंटरेस्टेड, ठीक है। इंटरेस्टेड मतलब क्या होता है, सौंपना, ठीक है। असाइन करना, कोई भी चीज किसी को असाइन करते हैं। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है गाइल का, ठीक है। चार ऑप्शन है, डिसीट, मोरालिटी, प्राइड, ग्रीड। फटाफट आंसर करिएगा, बहुत ही इजी सिनोनिम्स है। I hope अभी तक आप सभी लोगों ने आंसर कर भी दिया होगा, ठीक है। तो गाइल कौन होता है, गाइल का जो सही सिनोनिम्स होगा वो डिसीट। क्या गाइल मतलब क्या होता है, धोखा, ठीक है, चीट, चीट बोल सकते हो, फ्रॉड बोल सकते हो, स्पूफ बोल सकते हो। स्पूफिंग आप लोगों ने पढ़ा होगा, बहुत ही होता है स्पूफिंग, तो वो भी क्या होता है, चीटिंग होता है, एक तरह का धोखा देना ही होता है, ठीक है। मोरालिटी आपको पढ़ा रखा हूं मैंने प्रीवियस क्लास में, नैतिकता होता है, वर्चू, डिकॉन, ठीक है, पाइटी, ये सब क्या है इसके सिनोनिम, डेकोरम, ठीक है, पाइटी, पीटी, पीटी बोल सकते हो इसको, पीटी, ये सब क्या है, सिनोनिम्स है मोरालिटी के। प्राइड आपको पता है, प्राइड मतलब क्या होता है, घमंड। आज ही पढ़ाया प्राइड का, क्या पढ़ाया था, ईगोइस्ट, ठीक है, वैनिटी, ये सब पढ़ाया था। और ग्रीड मतलब क्या होता है, लालच, ये भी मैं पढ़ा रखा हूँ। एविडिटी, क्यूपिडिटी, एवराइस, ये सब मैंने आपको करा रखा है। और एंटोसिनो में भी करवा रखा, वन वर्ड में भी करवा रहा है, एवराइस वगैरह, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको वन वर्ड बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए, ठीक है। Not to be affected by pleasure and pain of life, ठीक है, ये मैं करवा रखा हूँ। स्ट्रिक्ट, स्टोइक, एक्टिव, पैसिव, ये मैं प्रीवियस क्लासेस में करवा रखा हूँ, जब मैंने प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन डिस्कस किए तो दो बार करवा रखा है, ठीक है। ये थर्ड टाइम आ रहा है। I hope आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, क्योंकि टाइम भी अप हो चुका है। तो क्या हो जाएगा इसका सही आंसर, वो क्या हो जाएगा, स्टोइक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट आपको इस OWS का मतलब, OWS इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए बताना है। Hole excavated by an animal as dwelling, ठीक है। आपको बताना है कि वो होल जो एक्सकेवेटेड किया जाए किसी भी एनिमल की तरह, ठीक है, रहने के लिए, उसका OWS बताना है, ठीक है।
तो आज के लिए बस इतना ही, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों में शेयर कर दें, और अपना स्कोर शेयर करना ना भूलें कि इन 8 क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए, और होमवर्क क्वेश्चन के आंसर भी किया कीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, कुछ नया लाऊंगा, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।